सर तो सेम फोर्थ वाला करवा।
अच्छा सेम ही है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है चलो। और हाँ बोलो, क्वेश्चन मेरे पास है फोर। हाँ भाई समीर, क्वेश्चन जो बोल रहा है प्रिंसिपल तुम्हारे पास कितना है, फोर्टी फाइव हंड्रेड है, ठीक है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है जी, सोलह परसेंट है। और फिर क्या बोला, टाइम जो है नाइन मंथ्स है। मैं नीचे लिख देता हूँ क्योंकि ये चेंज होने वाला है। रेट सिक्सटीन परसेंट बताया इसने आपको, टाइम बताया नाइन मंथ्स बोला इसने, फाइन। तो यहाँ से अगर देखा जाए तो यदि ब्याज की दर, ब्याज की शर्त त्रैमासिक हो, त्रैमासिक बोले तो क्वार्टर, Quarterly हो, तो Quarterly के केस में क्या करते थे? हाँ भाई युवराज बताओ, Quarterly केस में बिल्कुल सही जवाब, फोर से डिवाइड तो हो जाएगी रेट और फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा टाइम।
डिवाइड भी हो जाएगा फोर से और टाइम।
तो अब यहाँ पर हमारे पास में एक्चुअल जो रेट ऑफ परसेंट है चार परसेंट आ गई है, टाइम जो है थर्टी सिक्स मंथ हो गया, और थर्टी सिक्स मंथ को आप सभी जानते हैं क्या बोलते हैं, थ्री इयर्स। बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, ठीक है। प्रिंसिपल बोलो कितना है हमारे पास में, पैंतालीस सौ है, मैंने कहा ठीक है। रेट हमारे पास में कितनी दे रखी है, सिक्सटीन परसेंट, लेकिन मैं देख रहा हूँ यहाँ पे Quarterly बोला है, तो यानी कि रेट क्या हो जाएगी, फोर से डिवाइड हो जाएगी। तो फोर से डिवाइड होने पर रेट कितना आ जाएगा, फोर परसेंट। टाइम की बात करें तो फोर से डिवाइड हुआ है तो टाइम भी फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। फोर से मल्टीप्लाई होने का मतलब होता है थर्टी सिक्स मंथ। देखो इसने क्या बोला है, नाइन मंथ बोला था, नाइन फोर जो होता है thirty six month. Thirty six month बोलो या थ्री ईयर बोलो, क्या एक ही बात नहीं है? एक ही बात है। अब जब आप मेथड वन की बात कर रहे हो तो थ्री ईयर लिखा हुआ गया, और थ्री ईयर का ट्रिक क्या था, थ्री ईयर का ट्रिक क्या था जिशान? थ्री ईयर का ट्रिक था थ्री थ्री वन था। देखो आंसर बिल्कुल एक्यूरेट आएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब यहाँ पर पैंतालीस सौ का आपको निकालना था कितना परसेंट, फोर परसेंट निकालना था। अब भाई फोर परसेंट निकालना, नीचे सौ आएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, तो सिंपल सी बात है पैंतालीस इंटू चार, मैं जानता हूँ पैंतालीस का दो गुना होता है नब्बे, नब्बे का डबल कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी। तो मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, हम सीधा सॉल्व कर रहे होंगे। अब ये वाली बात भी हो गई खत्म। अब एक सौ अस्सी का आपको निकालना है चार परसेंट, एक सौ अस्सी का निकालना चार परसेंट, जीरो से जीरो कट गए, अठारह चौके होता है बहत्तर, अपॉन में आ गया दस, ये हो जाएगा सेवन पॉइंट टू, ये हो जाएगा आपका सेवन पॉइंट टू। अब एक बार और निकालना है तो सेवन पॉइंट टू यानी ब्याज पर ब्याज लगती है, तो हम क्या करेंगे सेवन पॉइंट टू का भी चार परसेंट निकाल देंगे। कैसे निकालोगे, सेवन पॉइंट टू का चार परसेंट निकालते समय बच्चे गलती क्या करते हैं, वो ये करते हैं कि भाई इस पॉइंट को हटा देना चाहिए, नीचे आकर जीरो, अब मल्टीप्लाई कर दो बहत्तर इंटू चार, आसान हो जाएगा। चार दूना आठ है, चार सत्ते अट्ठाईस है, अपॉन में कितनी जीरो है, तीन जीरो है, तो तीन डिजिट के पहले क्या आ जाएगा, यह हटेगी तो ऊपर तीन डिजिट के पहले पॉइंट आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं zero point two eight eight, zero point two eight eight. अब आपसे इसने पूछा था मिश्र धन बताओ, ठीक है, मिश्र धन भी बता लेते हैं। अगर एक Compound Interest पूछता था हम वो भी बता सकते थे, हम सी आई एस आई का डिफरेंस पूछता हम वो भी बता सकते थे इस मेथड से। तो सबसे पहले देखो 180 को 3 से मल्टीप्लाई करने पे क्या मिलेगा, 540, ये हो जाएगा 540। 7.2 को 3 को 7.2 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा 3 टू जा सिक्स पॉइंट है तीन सत्ते इक्कीस, ये आ जाएगा, इधर कुछ भी नहीं है। और उसके बाद में 0.288 है यहाँ पे, सॉल्व करोगे तो 540 और 20, 560, 560 61, ये हो जाएगा 561.6 और 2 8 8, ये हो जाएगा आपका क्या, Compound Interest हो जाएगा। लेकिन मेरे भाई ने मेरे से Compound Interest नहीं पूछा है, मेरे से क्या पूछा है, Amount पूछा है। Amount का मतलब होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। प्रिंसिपल कितना था, 4500 था। Compound Interest कितना है, 561 है, पॉइंट एट एट है। सॉल्व करूंगा तो कितना का, 45 और 500 कितना होता है, 5000 होता है। 5000 प्लस 61 तो 5061 आ गया। पॉइंट में क्या है, एट एट है, तो पॉइंट में क्या आ जाएगा, एट एट आ जाएगा। बोले तो option number A is the answer. दोनों मेथड से आपके आंसर आ रहे हैं, जो अच्छा लगे वो उठाइए।